आज के वीडियो को स्पॉंसर किया वंडरे शैयर के यूनिक कणवर्टर ने, यूनिक कणवर्टर एक All-in-one Video Converter Tool है, जिसके अंदर की आप किसी भी फॉर्मेट के वीडियो को किसी भी फॉर्मेट में चेंज कर सकते हैं, और आप इंटरेनेट से चाहिए कोई भी वीडियो क आपको डाउनलोड कर सकते हैं बस अपना URL को यहां पे पेस्ट कर दीजिए और वो इंटरेट से अनलाइज करके आपको पूरे डीटेल्स देगा आपको जो कॉलिटी सेट करने हैं आप सेट करके डाउनलोड कर सकते हैं अब अगर आपकी जैसी भी खुदाई वीडियो आपक इसको कनवर्ट कर सकते हो और फटाफट आपका हो जाएगा नहीं तो अगर आपको नहीं मालूम है कि आपके फोन में कौन सा कॉलिटी चलेगा तो आप यहां पर और प्रिसेट्स दिया हुआ Android के लिए Samsung के लिए Apple के लिए जो आपका फोन है जिस कंपनी का ब्रैंड का है आ और बस इतना ही नहीं आप चाहो तो जितने भी आपने वीडियोस डाउनलोड के उनको DVD के अंदर बन कर सकते हैं एक साथ नहीं तो आप डिरेक्ली ट्रांसफर कर सकते हैं अपने फोन के अंदर और अगर आप टूल बॉक्स सेक्शन में आते हो तो आप यहां पर image convert कर सकते ह हो DVD बना सकते हो VR में convert कर सकते हो अपनी वीडियो के metadata को भी fix कर सकते हो और वीडियो को compress भी कर सकते हो जो की वीडियो की size को decrease कर देगा पर quality 19 के अंदर आगर आप कोई भी game एकदम smoothly खेलना चाते हो without किसी stutter या lack है तो आपको कितने course की जरूत है आपके CPU के अंदर तो आप इस वीडियो को end तक जरूर देखिए और मैं इसे short से short रखने की जरूर कोशिस करूंगा तो अब सबसे पहले आ चाते Intel versus AMD के उपर क्योंकि history यह proof करते कि AMD हमीशा से value देता रहा है जो कि अब शायद change होता है क्योंकि अब ऐसा लग रहा है कि AMD low end processor के बारे में care भी नहीं करता है क्योंकि उन्होंने अपने E3 के presentation के अंदर अपने APUs और फिर बाद में Ryzen 3s के बारे में बात करना मुनासिव नहीं समझा खेर future चाहे जो compare किया जाए तो किसका अच्छा है और आपको कितने cores की जरूरता gaming के लिए चलिए उसके बारे बात करते हैं तो सबसे पहली बात आज कल के जितने भी modern games है जो की आ रहे हैं उनको अगर आप अच्छे से smoothly खेलना चाहते हो तो कम से कम आपको 6 core का processor चाहिए यानि कि अगर आप uncompromised gaming का experience लेना चाहते हैं तो इसके नीचे आप जा नहीं सकते हाला कि i3 भी अच्छा option है लेकिन वो budget gamers के लिए है लेकिन यह अच्छी खासी गेमिंग करा देता है चाहिए वो shadow of the tom raider हो या फिर plague tale innocence हो या फिर ऐसा और भी कोई game जो की CPU intensive हो लेकिन अब अगर वह AMD से compare क की जाए तो आज के जमाने में आपको ryzen 5 1600 मिल जाएगा लेकिन उसके अंदर छे core से और बारा थ्रेट से अब अगर comparison की बात की जाए तो जो 7th generation के i5 से चाहे वो quad core unlocked वाले हो या फिर locked वाले हो वो तो एकदम मतलब obsolete हो चुके है हाला कि हर games के लिए नहीं लेकिन कुछ AMD से थोड़ा जादा frame rate तो मिल जाएगा लेकिन फिर बाद में आपका जो 1% loss वो बहुत ही जादा suffocate करती हैं और आपको मालब है कि 1% loss जो हो बहुत ही जादा critical point होते हैं आपके gaming के लिए क्योंकि वही define करते हैं कि आपकी जो gaming है वो कितनी जादा smooth होने वाली या फिर आपक का काम रहता है यानि कि जो non playable characters या surrounding में जो भी living things है move करते हुए तो उन सभी को process करने के लिए तो क्या CPU power लगता है और अगर आप एकदम simply समझना चाहते हो कि मैं क्या कहने की कोईश्च कर रहा हो तो आप simply hardware inbox की एक video देख लो जिसके अंदर की उन्हेंने i5-7600K को 4.8 GHz पे overclock करके और Ryzen 5 1600 को overclock करके comparison कुछ games में किया हुआ है तो 1% lows के क्या result है आप मतलब खुदी checkout कर सकते हैं तो simple सा funda यह है कि आज के जमाने में अगर आप modern games को खेलना चाहते हो बिना किसी compromise के आपको एक दम बहुत ही stable 1% lows चाहिए और आपका average fps ज्यादा चाहिए तो आपको एक CPU के अंदर कम से कम मतलब 6 cores और 12 threads होने चाहिए इसलिए आपने कहीं कहीं पर यह भी देखा होगे कि far cry का जो latest वाला iteration आये वह मुझे नाम नहीं आदा रहे लेकिन उसके अंदर कहीं के पर i5 9400F उसके जो lows है वह बहुत ज़्यादा गिर जाते वह जो Ryzen 5 2600 है वो मतलब smoothly चल जातर graphical power को demand करते हैं तो most of the cases में अगर आपके पास एक higher clocked quad core है तो भी चल जाएगा लेकिन just in case यार अगर आप एक दब variety वाली gaming करना चाहते हो मतलब जितने भी future के games है सभी के सभी आपके PC में must चले तो वही बात है कि आपको 6 cores और 12 threads की ज़रुवत पड़ेगी पड़ेग और वही अगर आप future proof रहना चाहते हो तो यार आप 8 cores और solar threads के साथ जा सकते हो लेगिन अब बात यह आदे कि यार देखो जो budget वाली लोग है वो क्या करें जो की मतलब 12,000 या साड़े 12,000 अपने CPU के उपर spend नहीं कर सकते तो उनके लिए एक ही choice है आपके लिए सबसे best choice पड bottleneck नहीं करेगा हाला कि कुछ-कुछ ऐसे games है जहां पर कि मतलब यह प्रोसेसर bottleneck होने लगता है यहां तक कि 1650 के उपर भी अगर आप थोड़ा settings मतलब लो करके खेलोगे तो अब ऐसा नहीं कि यह CPU खराब है लेकिन बात यह कि यह जो गेम है Shadow of the Tomb Raider उसकी जो CPU की demand है वह ज् तो इसलिए यहां पर जबकि 1650 जबकि एक मतलब अच्छा mid-range GPU भी नहीं है तो वो भी मतलब अगर थोड़ा settings low करने पर i3-9100F को bottleneck कर दे रहा है और अब जबकि Ryzen 3rd generation launch हो चुके और July 7 तक आ जाएंगे तो आपको budget में काफे अच्छा option मिल रहा है हाला कि AMD ने बात तो नह Ryzen के लिए पैसा spend नहीं करें तो वो जो आप पैसा नहीं spend कर रहे हो वह आप एक अच्छे cooler में डाल सकते और आपको एक अच्छा cooler मिल जाएगा तो आप overclock कर सकते हो probably 4.2 GHz पे all core पे तो यह काफे अच्छा processor बन जाएगा क्योंकि इसके अंदर आपको 15% IPC भी extra मिल रहा है फिर बाद में cache memory की tweaking है latency थोड़ी कम की हुई है तो यह जो processor होगा मेरे ख्याल से अब यह mainstream processor gaming के लिए बन जाएगा और नेक्स जनरेचन के Ryzen processor के साथ तो Intel को मतलब AMD ने हराई दिया है आप देखते हैं कि Intel का अपने new processor 10 nanometer के लेकर आता है तो साफ सीथी बात यह है कि अगर आप आज के समान में gaming करना चाते हो तो कम सकम आप कोशिश करो कि आप i3 9100F लो नहीं तो अगर आप थोड़ा और stretch कर सकते हो तो आपके लिए i5 9400F है या फिर राइजन 5 1600 आपको जैसा लगे AMD का processor आपको लेना AMD कलो Intel कलो नहीं तो मैं तो recommend करूँँगा कि आप Ryzen 5 1600 ही ले तो Ryzen 7 है या तो फिर आप Intel के i7 के पास जा सकते हैं और वही जो साथ में gaming plus streaming करना चाते हैं मतलब कि game भी खेल रहा और साथ में upload भी कर रहे है अपने YouTube चैनल पे live तो आपके लिए Ryzen 9 3900X है क्योंकि उसके अंदर आपको 12 course मिलते हैं 24 threads मिलते हैं तो आप आराम से S 2.64 encoding करके कि वह भी slow preset के उपर अपने gaming experience को भी maintain कर सकते हैं और आप एक अच्छी quality stream भी कर सकते हैं तो बस इसी के साथ आज के वीडियो के लिए इतना ही अगर आप को वीडियो पसंद आतो इसे like कीजिए और share कीजिए अपनों दोस्तों के बीच में अगर आप मेरे चैनल को support करना चा आपिंग भी कर सकते हैं अब मिलेंगे नए वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई